तो फ्रेंड्स, एक बार फिर से हम आप सभी के बीच हाजिर हो चुके हैं हिंदी का क्लास लेकर, जिसमें हम आपको हिंदी के किताब के माध्यम से हिंदी पढ़ना सिखाएंगे। तो इस क्लास को जो है ना आप लास्ट तक और पूरे ध्यान से एक एक शब्द को देखिएगा, ताकि आपको जो है ना पढ़ना आ जाएगा। और साथ में जो है ना यदि यही शब्द लिखने को आता है तो आप आसानी से लिख दीजिएगा, ठीक है। अगर आप चाहे तो पहले एक बार पढ़ लें और उसके बाद जो है ना इस क्लास को मेरे आवाज़ को सुन करके उसके बाद जो है ना आप अपनी कॉपी में भी लिखने का प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है ना। तो जैसे कि हम हिंदी लिखने वाला class में बोलते हैं ना, उसी तरह से जब यहाँ पे हम बोलेंगे तो मेरी आवाज़ को सुन करके आप लिखिएगा। अगर नहीं लिख पाते हैं मेरी आवाज़ को सुन करके तो class को रोक रोक करके पहले मेरी आवाज़ को सुनिएगा, फिर लिखिएगा, फिर रोकिएगा, फिर आगे बढ़ाइएगा। इसी तरह से जो है ना आप इसको कीजिएगा। तो इसी class में आप जो है ना पढ़ना और लिखना दोनों सीख पाइएगा, ठीक है ना। तो आइए इस class को हम शुरू करते हैं। class को शुरू करने से पहले इस class को कर दीजिए Like और चैनल पे पहली बार विजिट करें, अभी तक SUBSCRIBE नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE करके हमारे साथ जुड़ जाइए, ताकि आप तक जो है ना हमारा जो भी class आएगा वो आप तक पहुंचता रहेगा। तो देखिए आज का हमारा हिंदी का कहानी है अतिथि देवो भव, ठीक। तो यहां पे देखिए, ध्यान से देखिएगा आप, बहुत समय पहले की बात है। देखिए ये तो पढ़ लिए आप, अगर आप लिखना चाहे तो इसको जो है ना class को रोक रोक करके मेरी आवाज को सुन करके लिखिएगा। जब लिख लिखी लिख लीजिएगा ना तो फिर आगे बढ़ाइएगा, ठीक है ना। तो दोनों काम हो सकता है आपका एक साथ, ठीक है ना। तो पहले आप पढ़ लीजिए, हो सके तो उसके बाद जो है ना आप सुन करके आवाज को ए, मेरे लिखिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे एक राज्य में रत्नाकर नाम का एक राजा राज्य करता था। उसके राज्य में प्रजा, देखिए प में र प देने तो प के साथ आधा र का उच्चारण होगा, प्रजा, प्रजा सुखी और प्रसन्न। देखिए प में र प देने प्र स फिर आधा न फिर यहां पे न, प्रसन्न थी। राजा अपनी प्रजा की भलाई का बहुत ध्यान रखता था।
प्रजा भी उन्हें देवता तुल्य सम्मान देती थी। एक बार राज्य में भयंकर अकाल पड़ा। कुएं और नदियां सूख चुकी थीं। खेतों में अन्न का एक दाना भी नहीं उगा। पशु पक्षी और मनुष्य पानी की कमी के कारण त्राहि त्राहि करने लगे। पानी और अन्न की कमी के कारण चारों ओर भयंकर अकाल पड़ गया। लोग राज्य छोड़कर शरण के लिए दूसरा स्थान ढूंढने लगे। एक दिन राजा को भी अपने परिवार के साथ विवश होकर अन्यत्र जाना पड़ा। सारा राज्य निर्जन हो गया। राजा को भटकते भटकते अड़तालीस दिन हो गए, लेकिन कहीं भोजन न मिल सका। अगले दिन प्रातः काल कोई व्यक्ति आया और विनम्रता से भोजन रखकर चला गया। रत्नाकर ने देखा कि भोजन में खीर और मालपुए हैं। उन्होंने मन ही मन उसे धन्यवाद दिया, लेकिन आज भोजन से पूर्व किसी अतिथि को भोजन न करा पाने की पीड़ा उन्हें सता रही थी। अचानक किसी का दर्द भरा स्वर उनके कानों में पड़ा। महाराज, भोजन मिले कई दिन हो गए हैं, प्राण निकल रहे हैं, कुछ खाने को दीजिए। राजा ने उस दिन कृशकाय व्यक्ति को देखा और प्रसन्नता से उसे अपना भाग देकर प्रणाम किया। विपत्ति में भी दूसरों के कष्ट को दूर करने में जीवन की सफलता समझने वाले राजा, आप धन्य हैं, आप सुखी रहें, समृद्ध बने। यह आशीष देकर वह व्यक्ति चला गया। रत्नाकर राजा बची हुई भोजन सामग्री को परिवार में विभक्त कर रहे थे। उसी समय एक भिक्षुक ने भोजन की याचना की। राजा ने उसे भी श्रद्धापूर्वक अपना हिस्सा दे दिया। वह भिक्षुक भी आशीर्वाद देते हुए बोला, प्राणी मात्र की सेवा से संकट में भी मुंह नहीं मोड़ना श्रेष्ठ पुरुषों का धर्म है। इस नीति का पालन करने वाले राजा के राज्य में अकाल आश्चर्य है। जब वे शेष बचे भोजन को फिर से ग्रहण करने लगे तो इतने में रोग व भूख से पीड़ित एक व्यक्ति वहां।
आ पहुंचा। स्वामी कुछ खाने के लिए दें। दयालु राजा ने उनके पास जो कुछ भी था वह सब उस याचक को दे दिया। याचक ने प्रसन्न होकर फलने फूलने का आशीर्वाद दिया। अब उनके पास सिर्फ जल ही बचा था। हमें याचक को अवश्य कुछ न कुछ देना चाहिए। रहीम ने लिखा भी है, रहीम वे नर मर चुके जे कहूँ मांगन जाही। उनते पहिले वे मुए जिन मुख निकसत नाही। वह जल पीकर ही सो गए, लेकिन उन्हें संतोष था कि इस विपत्ति की घड़ी में भी वह अतिथि धर्म का पालन कर सका। इसके बाद ही उन्होंने देखा कि वर्षा आरंभ हुई। अच्छी वर्षा से खेत लहलहाने लगे तथा समृद्धि के द्वार खुल गए। तो दोस्तों इस तरह से जो है आप हिंदी पढ़ना सीखिएगा। अगर आपको हिंदी लिखना है तो मैंने शुरू में बोला था कि मेरे आवाज़ को सुन करके आप अपनी कॉपी में लिख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के इस हिंदी पढ़ने के और लिखने के class में बस इतना ही। आज का यह कहानी कैसा लगा है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस class को जो है ना आप अपने सभी फ्रेंड को भी शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट class में। Good night friends.